नमस्ते भारत, आज के वीडियो में हम जानेंगे अगर हाई वोल्टेज की लाइन जमीन पे गिर जाए तो वहाँ के इंसान आसपास कैसे बच सकते हैं और वो लाइन गिर जाती है तो क्या होता है, पावर स्टेशन से अपने घरों तक करंट की सप्लाई कैसे होती है, और हम ये भी जानेंगे कि हाई वोल्टेज का करंट होता है वो इंसान को कैसे खींच लेता है, बिजली कैसे खींच लेती है। चलो शुरुआत करते हैं। तो आज इसी पूरी वीडियो के बारे में समझेंगे। आग ही आग देख रहे हो ना तुम लोग। चलो, आप लोगों ने बड़े बड़े टावर लगे देखे होंगे, इन्हीं को हम transmission line बोलते हैं। पावर स्टेशन से सिटी तक और सिटी से घरों तक और गाँव तक इसी से करंट जाता है। कैसे जाता है भाई साहब? ये है ना बहुत ही ज्यादा हाई वोल्टेज के होते हैं। हाई वोल्टेज का मतलब इनमें potntial differece बहुत ज्यादा होता है। इसका मतलब क्या हुआ, देखो भैया जितना ज्यादा potntial differece होगा करंट उतनी तेजी से जाएगा, यानी कि उसकी उतनी ज्यादा स्पीड होगी करंट की। तो भैया जब करंट की स्पीड ज्यादा होगी तभी तो वो लंबी रास्ता तक ट्रेवल कर पाएगा, दूरी तय कर पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे यही समझते हैं, इसको बोलते हैं हम transmission line. ठीक है, इस वाले हिस्से को बोलते हैं हम टावर। ठीक है, और इसको बोलते हैं पीक, और ये बोलते हैं केज, जालसा। और ये ऐसे ये इस तरीके से लटक रही है ना, इनको बोलते हैं हम आर्म। और ये आर्म पे ये जी जो चीज लटक रही है इसको बोलते हैं हम इंसुलेटर। क्या बोलते हैं? इंसुलेटर। इसको पोर्सिलीन का बनाया जाता है। किसका? पोर्सिलीन, चीनी मिट्टी का बनाया जाता है। अभी मैं बताऊंगा सारी चीजें। अब देखो ये जो आर्म लटकी हुई है इस तरीके से, इनमें है ना मोटे मोटे वायर्स जो कि फेस वायर बोलते हैं जिनको, वो जा रहे होते हैं, इन्हीं में करंट की सप्लाई होती है। अभी मैं बताता हूं, ये सबरा देख लिया तुमने, इसके बारे में हल्का सा मैंने बता दिया। अब आगे चलो, यहाँ पे देखो ये क्या है, अर्थ वायर। तो ये सारे के सारे वायर जो होते हैं किस मटेरियल के होते हैं, देखो इसको बोलते हैं एसीएसआर, यानी कि एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्स। इसको एल्यूमिनियम का ही क्यों बनाया जाता है? देखो तुम सबको पता है एल्यूमिनियम जो है अच्छा कंडक्टर होता है, गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। लेकिन भैया कॉपर भी तो होता है, सिल्वर भी तो होता है, वो क्यों नहीं लिए? सिल्वर बहुत महंगा पड़ता है, कॉपर भी बहुत महंगा पड़ता है, लेकिन एल्यूमिनियम इनके कॉपर के कंपेरिजन में, तांबे के कंपेरिजन में जो है सस्ता पड़ता है, और इसमें करंट का प्रभाव भी बहुत अच्छे से होता है। और ये एसीएसआर होता है, एल्यूमिनियम कंडक्टिंग स्टील रेनफोर्स, बहुत ही ज्यादा मजबूत होता है। और ध्यान दो, ये जो अर्थ वायर है ना, अर्थ वायर के अंदर ये तुम देख रहे होंगे ओपीजीडब्ल्यू, इसको बोलते हैं हम ऑप्टिकल ग्राउंड वायर। इसका पता है क्या काम है? ऑप्टिकल ग्राउंड वायर का काम है, जो तुम फोर जी फाइव जी इंटरनेट का इस्तेमाल करते हो तो इंटरनेट का जो सप्लाई होती है वो यहीं से करवाते हैं। ये खंबे हैं, इनको इंटरनेट के लिए भी इस्तेमाल कर लिया जाता है। और बड़ी बड़ी जो कंपनी है, जियो मतलब आइडिया वगैरह, ये सब इसको खरीद लेती हैं इस इंटरनेट को। ये जो वायर है ना, इसी से पावर लाइन करंट कम्युनिकेशन होता है। स्टेशन का मतलब हुआ एक सब स्टेशन से दूसरे सब स्टेशन तक कोई भी कम्युनिकेशन करना है कि भैया ये लाइन खराब हो गई, इसका तार कट के गिर गया, तो वो इसी लाइन के थ्रू होता है। अब ध्यान देना, ओपीजीडब्ल्यू यानी कि ऑप्टिकल ग्राउंड केबल, मालूम है, इसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण कम्युनिकेशन कर पाते हैं और इंटरनेट यहाँ पे आ पाता है। ये बहुत ही ज्यादा पतले पतले वायर होते हैं, ठीक है, इसके अंदर ही। और ये जो चीज देख रहे हो तुम, ये क्या है भाई साहब? ये देखो, ये तुम्हें डैम्पर दिख रहा है लगा हुआ, देखा होगा तुमने आसपास। डैम्पर का काम क्या होता है? इसमें हाई वोल्टेज करंट जाता है, करंट जाएगा तो कंपन होगा यानी कि वाइब्रेशन, और वो वाइब्रेशन होगा तो तार टूटने के चांस रहते हैं। डैम्पर का काम क्या है? उस कंपन को एब्जॉर्ब कर लेना, सोख लेना, जिससे क्या है तार के टूटने के चांसेस जो है कम हो जाएं। यहाँ पे देखो, तो अब हम समझेंगे अर्थ वायर आखिरकार क्यों लगाया जाता है यहाँ पे।
अब यहाँ पे तुम ये अर्थ वायर देख रहे होंगे, ये इसका काम क्या है, इसको सबसे ऊपर वाले पॉइंट से लेके जाया जाता है transmission line के, और वो इसीलिए लगाया जाता है ये अर्थ वायर क्योंकि इसके अंदर ओपीजीडब्ल्यू है, ठीक है, ऑप्टिकल ग्राउंड वायर। और इसका एक और काम है, मान लो यहाँ से कोई कंडक्टर टूट जाता है और टूट के इस लट्टे से सट जाता है, तो इसके अंदर करंट जाएगा, तो वो जमीन में करंट जाएगा, तो आसपास जो भी इंसान आएगा या जानवर आएगा उसकी मौत हो जाएगी, ठीक है। लेकिन होता क्या है, होता क्या है, इस अर्थ वायर को जैसे ही लगा लेते हैं तो यहाँ से कुछ भी टूट के इससे सट जाए, कोई दिक्कत नहीं है, जो भी करंट इसके अंदर फ्लो होगा वो इस वायर से होके निकल जाएगा, ठीक है, वो डायरेक्ट यहाँ से अर्थिंग होगी उसकी। बात समझ गए तुम मेरी? तो इसीलिए इस अर्थ वायर को लगाया जाता है। और तो दो, दो पोटेंशियल आते हैं यहाँ पे, एक तो टच पोटेंशियल आता है, एक स्टेप पोटेंशियल आता है। टच पोटेंशियल का मतलब है इसके अंदर टच पोटेंशियल आ गया, यानी कि अब जो भी इसको छू लेगा खंबे को, खात्मा हो जाएगा उसका, ठीक है। और स्टेप पोटेंशियल क्या होता है मैं तुम्हें आगे समझाऊंगा, लेकिन वो स्टेप पोटेंशियल से फिर भी नहीं बच सकता, वो मैं तुम्हें आगे बताऊंगा, तो स्टेप वाला बताऊंगा, ध्यान रखना। अब यहाँ पे देख रहे हो तुम, ये इसको बोलते हैं हम स्पेसर। स्पेसर का मतलब क्या होता भाई साहब, ये चार वायर एक साथ आ रहे हैं, ये दोनों से एक, एक दूसरे से सट ना जाए, इसीलिए स्पेसर लगाया जाता है। इसका काम है स्पेस बनाने वाला, अगर ये सट जाएंगे तो धमाका हो जाएगा, ठीक है, चटर मटर हो जाएगी बहुत अच्छे तरीके से, इसीलिए स्पेसर लगाया जाता है। और एक और चीज़ देख रहे होंगे तुम, ये जो रिंग है इसको देख रहे होंगे, ये रिंग क्यों लगाई जाती है मैं बताता हूँ। देखो ये जो रिंग है, ठीक है, इनको क्यों लगाया जाता है, देखो इसको बोलते हैं हम कोरोना डिस्चार्ज रिंग या एंटी कोरोना रिंग। इसका काम पता क्या है, इसका काम यह है कि मान लो बारिश पड़ रही है, करंट तो बहुत तेजी से बह ही रहा है, ठीक है, तो बारिश पड़ने से क्या होगा, इसके अंदर जो है स्पार्किंग वगैरह जनरेट होने लग जाएगी, तो करंट लीक होगा, और उसी करंट के लीकेज को क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा करंट हो जाएगा, ठीक है, उससे हीट डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ेगी। अब करंट जनरेट होगा तो हीट भी बहुत ज़्यादा आ जाएगी, तो उस हीट को डिस्ट्रीब्यूट कर सके इसीलिए इस कोरोना डिस्चार्ज रिंग को लगाया जाता है। मतलब ज़्यादा एक्स्ट्रा अमाउंट का जो करंट होता है, यानी कि सर्ज करंट बोलते हैं इसको, ज़्यादा करंट जो होता है तो उसको एंटी कोरोना रिंग से लीक कर दिया जाता है, बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है। तो इससे क्या है, एक घटना बच जाती है। अगर वायर हीट होगा तो टूट जाएगा सर्ज करंट की वजह से, और तो वो वायर टूट गया तो फिर भारी नुकसान हो जाएगा, ठीक है, ज़मीन वमीन पर गिर जाएगा, ठीक है, तो उससे बहुतों को नुकसान हो सकता है, जीव जंतुओं को भी हो सकता है, इसीलिए इसको लगाया जाता है। अब यहाँ पे ध्यान दो, जंपर वायर क्या होता है, देखो ये जो वायर है ऐसे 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 यूं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे लगाने वाला जंपर वायर, यानी कि देखो मैं तुम्हें यहाँ पे समझाता हूँ, ये होता है जंपर वायर, इसका काम क्या होता है, देखो करंट यहाँ तक आ रहा है तो अब करंट इस जंपर वायर से होके जाएगा। ये पोर्सिलिन का इंसुलेटर होता है, किसका, पोर्सिलिन का इंसुलेटर। ये जो तुम देख रहे हो ना, ये इंसुलेटर होता है, करंट इसमें से बहना बंद हो जाता है। अब इस जंपर वायर को लगाने के दो कारण हैं। देखो जैसे कि तुम देख रहे हो, ये जो वायर आ रहा है वो यहाँ पे बांध दिया है, ये जो वायर जा रहा है वो यहाँ पे बांध दिया है। इसका मतलब लोड इसका डिस्ट्रीब्यूट हो गया। इस खंबे पे दो ही वायर की वजह से लोड है, एक इसकी वजह से, एक इसकी वजह से। जो अगला खंबा होगा उस पे भी दो वायर की वजह से लोड होगा, ठीक है। तो एक खंबे पे जो है लोड जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, एक यहाँ पे बांध दिया, दूसरा यहाँ से बांध दिया। अब इसको जंपर वायर से कनेक्ट कर दिया तो जंपर वायर से क्या है, करंट फ्लो होने लग जाएगा, है ना। अगर मान लो कोई कष्ट आ जाता है यहाँ पे, मान लो कोई तार टूट के गिर जाता है और सही करने वाले आते हैं तो इस जंपर वायर को ब्रोक कर देते हैं, यानी कि जंपर वायर को तोड़ देते हैं। तो तोड़ने से क्या है, जैसे कि मान लो ये जंपर वायर जो है टूट गया, ब्रोक हो गया यहाँ पे से, तो ब्रोक होने के बाद क्या होगा, अब यहाँ इस लाइन में कोई भी करंट नहीं है, तो कोई सही करने आया तो वो डायरेक्ट यहीं से सही कर लेगा, पूरी लाइन को बिना डिस्टर्ब किए, ठीक है। तो इसीलिए ब्रोकन जंपर बोलते हैं इसको, तोड़ दो तो फिर क्या काट के इसको सही कर लेते हैं अपनी लाइन को। और यहाँ से करंट कैसे नहीं फ्लो होगा भाई साहब ऐसे, क्योंकि ये इंसुलेटर लगाया जाता है, इंसुलेटर में कोई करंट नहीं फ्लो होता है, इसको इंसुलेटर को बोलते हैं पोर्सिलिन का इंसुलेटर, यानी कि चीनी मिट्टी का इंसुलेटर। ये डिस्क की बनी हुई होती है पोर्सिलिन, ठीक है, और इसको जड़ देते हैं यहाँ पे, तो करंट का। ये तुमने लाल लाल से लगे देखे होंगे, ये हाई हिल्स पर लगाए जाते हैं या उस जगह लगाए जाते हैं जहां से एरोप्लेन गुजरते हैं, तो उनको ये दर्शाने के लिए लगाया जाता है कि भाई साहब यहाँ पर transmission line है बहुत ऊंची, तो बच जाना, पता चला पैरासूट वाला आ रहा है उसे यहीं लैंड करना है तो वहीं खर्च हो लेगा, ठीक है। तो इसीलिए इन्हें लाल या ऑरेंज कलर का लगाया जाता है, जिसकी वेवलेंथ जो है बहुत हाई होती है, जिसकी वजह से ही आसानी से दिख जाते हैं। तो वो लोग या तो बहुत ऊपर से निकलते हैं या फिर इस जगह से निकलना बंद कर देते हैं, ठीक है, यही दो कारण है। अब देखो ये तुमने देखे होंगे इस तरीके के तार, गार्टर के टाइप के, ठीक है। अब इनका काम क्या है, ये होते हैं गार्डिंग वायर। गार्डिंग वायर का काम क्या है, एक पोल से दो पोल के बीच में इन्हें इस तरीके से लगाया जाता है स्पेस बनाने के लिए इन दोनों को, और जो वायर है वो बहुत लंबा होता है तो वो जल्दी टूट के नीचे ना गिर जाए, इस वजह से भी लगाया जाता है। गार्ड का मतलब क्या है, सुरक्षा करने के लिए इसकी, ठीक है, तो इसको गार्डिंग वायर बोलते हैं। अब एक बात बताओ, तुम सबको पता है करंट किससे मेजर करते हैं, एमीटर से, और वोल्टेज किससे मेजर करते हैं, वोल्टामीटर से। अब इस ट्रांसमिशन से लाइन आ रही है एक लाख वोल्ट की, चार लाख वोल्ट की, और वो हमें नापनी है, तो किससे नापोगे, एमीटर से। अरे फट जाएगा वो, उससे नहीं नापते। तो उसको बोलते हैं हम करंट ट्रांसफार्मर, और जिस चीज से वोल्टेज नापा जाता है उसको बोलते हैं हम वोल्टेज ट्रांसफार्मर। इस तरीके का होता है, और ये करंट ट्रांसफार्मर होता है। ये क्या है, बहुत ज्यादा अमाउंट के करंट को नाप सकता है और वोल्टेज को नाप सकता है, ठीक है। तो इस तरीके की डिवाइस पावर हाउस में या पावर स्टेशन में इस्तेमाल होती हैं। अब हम जानने की कोशिश करते हैं आखिरकार मान लो, वैसे तो इनकी बहुत ही ज्यादा सिक्योरिटी रखी जाती है कि कोई भी वायर हाई टेंशन लाइन का टूट ना जाए, अगर मान लो फिर भी कोई वायर टूट के जमीन पर गिर जाता है, दो केस हो सकते हैं, या तो वो वायर टूट के हवा में लटक जाए, या तो वो जमीन पर गिर जाए, या वो टूट के इस लट्ठे से सट जाए। तो मैंने जैसे ही तुम्हें अभी बताया, अगर मान लो कोई वायर टूट के लट्ठे से सट जाता है तो क्या होगा, यहाँ पर टच पोटेंशियल आ जाएगा। टच पोटेंशियल का मतलब यहाँ से अगर कोई भी छुएगा तो उसका खात्मा हो जाएगा, यानी कि मर जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये अर्थ वायर भी तो लगा रखा है, अर्थ वायर से क्या है, जैसे ही मान लो यहाँ पे वायर, यहाँ पे टच हो गया वायर, ये फेस वाला, ठीक है, तो यहाँ से क्या है, जो भी करंट होगा इस लट्ठे से वो पूरा का पूरा अर्थ वायर के थ्रू फ्लो हो जाएगा। लेकिन वो टच पोटेंशियल से तो बच गया, लेकिन एक और पोटेंशियल होता है स्टेप पोटेंशियल। स्टेप पोटेंशियल दोनों में काम करता है। मान लो अगर ये जमीन पे गिर गया चाहे यहाँ पे टच हो गया तो होगा क्या, देखो मान लो ये एक लाख वोल्ट की लाइन है, वोल्टेज का वो होगा पोटेंशियल, ठीक है, और जैसे जैसे मैं दूरी बनाऊंगा तो एक लाख से क्या हो जाएगा, ये सत्तर हजार हो जाएगा। अब जैसे और दूरी बनाऊंगा तो ये सत्तर हजार से क्या हो जाएगा, पचास हजार हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात को? जैसे जैसे दूर जाऊंगा तो वोल्टेज जो है कम होता जाएगा। इसी को बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट, ठीक है, टेक्निकल टर्म है पोटेंशियल ग्रेडियंट।
इसका मतलब ये है जैसे जैसे दूरी बनाओगे वैसे वैसे पोटेंशियल कम हो जाएगा। और ये जो गोला बना रहा हूं ना मैं, ये गोला, इस गोले का मतलब क्या है, यहाँ पे और यहाँ पे पोटेंशियल सेम है, मतलब कोई भी डिफरेंस नहीं है, तो इसको बोलते हैं इक्वी पोटेंशियल सरफेस, यानी कि ऐसा सरफेस जिस पे पोटेंशियल समान है, ये टेक्निकल टर्म है। अब इक्वी पोटेंशियल सरफेस पे क्या होता है, यहाँ तुम अपने पैर कहीं पे भी रख लो तुम्हें करंट नहीं लगेगा, ठीक है। तो जैसे ही जमीन पे वायर गिरा है तो तुम भागो मत, वहां रुक जाओ, वहां क्या करो, रुक जाओ, ठीक है। अब तुम्हें क्या करना है, वहां से उछल उछल के जाना है, यानी कि तुम्हारे जो दोनों पैर हैं, तुम्हारे जो दोनों पैर हैं वो समान पोटेंशियल पे होने चाहिए, फिर कूद के इधर जाओगे, फिर कूद के आगे जाओगे। ऐसा किताबों में लिखा रहता है कि ऐसे तुम बच सकते हो, लेकिन बचने के जो है बहुत कम चांस हैं, ठीक है। अब तुम्हें मैं यहाँ पे पोटेंशियल समझा दूं, उससे पहले समझो कि करंट कैसे लगेगा। जैसे कि यहाँ से मान लो वायर टूट जाता है और गिर जाता है, तो होता क्या है, करंट ऐसे फ्लो होने लग जाता है, क्योंकि ये होता है हाई पोटेंशियल और ये होता है लो पोटेंशियल। सर्किट कंप्लीट हो जाए और करंट फ्लो होने लग जाता है, तो करंट जो है ऐसे ऐसे फ्लो होने लग जाएगा और धरती यहाँ की एकदम चमकदार हो जाती है। जैसे कि ये तुम बैटरी देख रहे हो ना, ये इसका हाई पोटेंशियल है, ये इसका लो पोटेंशियल है, तो करंट ऐसे ऐसे फ्लो हो जाएगा इसमें और ये बल्ब जो है जल जाएगा। इसी तरीके से यहाँ कोई आदमी खड़ा होगा तो उसका भी बल्ब जल जाएगा, ठीक है। समझ गए मेरी बात को, क्योंकि ये सर्किट जो है फिर कंप्लीट हो जाता है। पहले एक बार पोटेंशियल बढ़िया तरीके से तुम्हें सिखा देता हूँ। जैसे कि तुम ये देख रहे होंगे डायग्राम, देखो ये जो है धीरे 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 पानी गिर रहा है और यहाँ पे जा रहा है और ये पानी बढ़ रहा है। अब इसका मतलब क्या हुआ, अब दोनों में समान पानी हो गया, तो इसका मतलब ये हो गया इक्वी पोटेंशियल, मतलब पानी बराबर है तो अब पानी इसमें नहीं भर रहा और ना इससे खाली हो रहा है, तो ये तो पानी समान हो गया। जब ये टंकी फुल थी तब क्या है, पानी इसके अंदर भर रहा था। ऐसे ही करंट के साथ है, जब करंट यहाँ पे ज़्यादा होगा तो करंट ज़्यादा से लो की तरफ आएगा, यानी कि हाई पोटेंशियल से लो की तरफ आएगा, और जब तक फ्लो होगा, जब तक जब तक पोटेंशियल डिफरेंस जो है समान ना हो जाए, बराबर ना हो जाए। मान लो वायर अगर टूट के हवा में लटक जाता है तो इसका मतलब क्या है, यहाँ के आसपास की एयर जो है आयनाइज हो जाएगी। आयनाइज का मतलब चार्ज हो जाएगी। तो आसपास की एयर चार्ज होने की वजह से कोई मान लो इस वाले एरिया में चीज़ आ जाएगी, कोई भी चीज़ आ जाएगी एरिया में, जैसे कि मान लो इंसान विंसान कुछ भी आ गया और वो ज़मीन के कॉन्टैक्ट में भी है, तो देखो वायर यहाँ पे लटका हुआ है, यहाँ कुछ नहीं है, फिर भी उस इंसान के अंदर करंट जो है फ्लो हो जाएगा, क्योंकि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, ठीक है। इसकी हवा जो है आयनाइज हो गई है, मतलब उसके अंदर चार्ज आ चुका है। क्या आ चुका है, चार्ज। अभी मैं तुम्हें ये बात और अच्छे से समझाने वाला हूँ, ये वीडियो देखो, चल जा। जैसे ही जमीन पर तार गिर रहा है तो क्या हो रहा है, जैसे ही जमीन पर तार गिरेगा तो ये एकदम झंझना जाएगा पूरा सिस्टम। तो इस डायग्राम में तुम ये तो समझ गए होंगे को, कोई भी आदमी कैसे बच सकता है यहाँ से झटाक झटाक जंप ले लेके, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं होता क्योंकि भाई साहब आदमी घबरा जाता है, ठीक है। आदमी जब भी बच सकता है जब जूते वूते पहना हो एकदम, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ग्राउंड के कॉन्टेक्ट में जूते भी नहीं पहना तो, तो वो मर जाएगा।
आगे देखो, जैसे ही मान लो कोई भी तार ब्रेक होता है और वो जमीन से टच हो जाता है, तो ये बात किसे पता चलती है? रिले को पता चलती है। मैंने तुम्हें ये बताया था कि यहाँ पे एक, एक यहाँ पे एक कम्युनिकेशन वायर जा रखा होता है जिसमें एक सब स्टेशन से दूसरे सब स्टेशन तक कम्युनिकेट कर सकता है। तो वो क्या करता है, वो रिले को इंफॉर्मेशन देता है, यानी कि कमांड देता है कि भैया इस वाले लट्ठे का, इस वाले टावर का जो है तार टूट चुका है, ठीक है, और तार टूट गया है। रिले क्या करेगा, रिले जो है सर्किट ब्रेकर को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि भाई साहब तार टूट गया है, भारी आफत आ चुकी है, ऐसा करो कि सर्किट को ब्रेक कर दो। अब जैसे ही सर्किट ब्रेक हो जाता है तो करंट का प्रवाह यानी कि करंट का फ्लो जो है बंद हो जाता है। सेम ऐसी कहानी अपने घरों में भी करते हैं हम लोग एमसीबी लगा के। तो सर्किट ब्रेकर क्या करता है, उसका सर्किट ब्रेक कर देता है और यहाँ पे करंट फ्लो होना बंद कर देता है। लेकिन मान लो अगर यहाँ से कोई वायर टूटा और वो हवा में लटक गया तो फिर क्या होता है, देखो यहाँ पे ये अलार्म है, ठीक है, रिले क्या करता है, इस अलार्म को बजा बजा देता है और ये बता देता है कि कोई वायर जो है झूल रहा है। तो अलार्म जैसे ही पता चलता है तो ठीक करने वाले यहाँ से निकलते हैं। फिर तुम सबको मैंने अभी अभी बताया था कि होता क्या है, जैसे कि ये एक टावर है, अब प्रॉब्लम यही आई है, तो यहाँ पे ये क्या है, ये जंपर वायर लगा है, तो इस जंपर वायर को काट देंगे तो सप्लाई बंद हो जाएगी, और जंपर वायर काटने के बाद इस वायर को एकदम सटीक सही कर देंगे, ठीक है, फिर जंपर वायर भी जोड़ देंगे, फिर करंट का फ्लो होने लग जाएगा। इससे क्या है, पूरी की पूरी transmission line में भी कोई खराबी नहीं आई और ये जंपर वायर भी जुड़ गया। इससे क्या होता है कि सिटी की लाइट भी नहीं बंद होती है और काम भी हो जाता है, तो पूरी सिक्योरिटी के साथ खेला जाता है। अब ध्यान दो, अभी मैं तुम्हें एक वीडियो दिखाने वाला हूं, उस वीडियो में देखना कि जो transmission line है वो घरों के आसपास बिछी हुई है। में तुमने ये वीडियो देखा होगा, मैं तुम्हें कहानी बताता हूँ। कोई भी बिजली विभाग जो है ऐसा काम नहीं करता कि घरों के पास transmission line लगा दे, लेकिन पहले उस जगह वहाँ पर खेत थे, वो मेरे घर के पास का ही एरिया है, खेत होने की वजह से क्या है वहाँ पे कुछ तो था नहीं, transmission line थी, लेकिन सिटी जो है बाद में बसती गई बसती गई, आगरा है ना तो सिटी बसती गई, तो फिर घर बनते गए वहाँ पे, ठीक है। मान लो घरों के पास हो तुम, तुम्हारा घर है transmission line के पास, तुम घर की छत पे कपड़े सुखा रहे हो, ठीक है, तो तुमने ये भी सुना होगा कि भाई घर की छत पे खड़े होकर कपड़े सुना रहा था, उसे बिजली ने खींच लिया। तो बिजली बिजली खींचती नहीं है, एक्चुअली में होता क्या है, जैसे कि मान लो ये मेरे पास क्या है, एक वायर है, ठीक है, इस तरीके से। अब ये क्या थोड़ा सा लटक जाता है, है ना, तो इसके आसपास की एयर जो है आयनाइज हो जाती है, और तुम्हारा घर मान लो तीन मंजिल का है, तुम खड़े हो और तुम्हारी ये रस्सी है, तुम जैसे ही रस्सी टांगते हो तो आयनाइज एयर क्या करती है, इसके पास आ गया एयर के पास चार्ज, तो वो जैसे ही चार्ज आ जाता है तो चार्ज को क्या चाहिए भाई साहब, इसको तो बस चाहिए था कि कोई भी मुर्गा आ जाए जो कि मेरे को लो पोटेंशियल दे दे, हाई पोटेंशियल तो इसके पास है ही है, तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल तक इस पर करंट फ्लो हो जाता है और यहाँ जो व्यक्ति होता है वो मर जाता है। तो फिर ऐसे कहते हैं कि बिजली ने खींच लिया था, बिजली खींचती वीचती किसी को नहीं है, तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल होने की वजह से बिजली को एक रास्ता मिल जाता है, करंट को एक रास्ता मिल जाता है, वो आदमी के अंदर फ्लो हो जाती है, जिसकी वजह से वो मृत्यु, उस आदमी की मृत्यु हो जाती है। समझ रहे हो इस बात को? तो ये सारा का सारा सिस्टम था, यहाँ तक हमने समझ लिया। अब फेज वायर, न्यूट्रल वायर और भी कुछ इलेक्ट्रिसिटी के बारे में तुम जानना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं इसकी पार्ट टू बना दूंगा, ठीक है।